वेल्कम टू अल्ट्राविशन स्कूल पाटडी अत्यार सुधी आपड़े विज्णान ने अंदर देश्मा द्रण ने अंदर लेक्चर सम्झेयाने जुया था आजे आपड़े एक नौ द्रण चालू करवा जाही रहा चिये तो बॉरन नौ एक चेप्टर से नैज़्सर्गिक स्तरोतों ब्रावर नैज़्सर्गिक स्तरोतो इले आपणने प्रस्न थाए शब्दा उपर्थी येनु एक समझन जेशे ये सब्दा उपर्थी चे बड़ाव तो शब्दा नहीं सम्झूति आपने पासे असे तो आखोजे चेप्टर छे येने सम्झूति आपने धिमेधे में आटमेटेग ये आवर्शे बड़ाव सब्दा नी अंदर जुईए तो प पारान प्रशन थत्त वए येो आपने कैसा की स्थ्रोतो लेक कुद्रत मादी कुद्रत माथ जिये पनवश्टा आपने मड़ए यह वस्तु नो आपने उप्योग करियें, जमके पाने मलतु होई, हवान उप्योग आपने करता होई, स्वासु स्वासने करियामा, खोराक न उप्योग करता होई, बधी वस्तु कुद्रती चे, परवतो होई, तो परवतो नो कोई एक महत्वनो एक, यहनुक एक महत्वरेल ह आपने जंगोलों मादे आउस अधियोने बधी मरती होएं तो आचाहिए नैसर्गिक स्त्रोतों लेके कुद्रती स्त्रोतों कुद्रत ग्वारा बन्नावामा आविला होए यह वस्तों यहन उप्योग आपने करिए आपना माटे एक्सु गणाए स्त्रोत गणाए बरावर अधियो एदा कुद्रती रित्ते मरता तमाम स्त्रोतों नैसर्गिक स्त्रोतों क्यावामा आविछे जेम के भूमी पाणी हवा शुर्य उर्जा वगेरे प्रुथ्वी पर त्याना स्थीच जीवन सक्क्यव बने प्याल्लू आपना जुए एदा आचेप्टन नी अंदर न आपिक्स आखो समझारों न थी पन याना द्वारा जीए कई पन जी नैसर्गिक स्त्रोतों से भूमी पाणी के हवा यानी पर शुव असड थाए शुर्य नी याना विशे आपने सम्झूती लेवाने आम जुवजे यह नै तो शुर्य उर्जा आज आपनों मुख्य स्त्र आपने पौस्ण बद्ध्यति में प्राथ्मिक जी पौस्ण मला नी वनस्पती तरेके ऊड़ खाये ए वनस्पती न उप्योक पई विविद रित आवले प्राणीयों सजी ओ करें एटला मले नैसर्गिक स्त्रोत में सौथ्य मुख्य महत्व नो एक स्त्रोत गणी अन्तों सुर्य उर्जागने ए असे त्वज भुमी पाणी एने हवा यानी एंदनी बदीज विविद खटना उबन से बरावन चलो प्रुथ्वी परना स्त्रोत नी एंदर त्रोन प्रकार पड़े एक मृद्धा आवरन बीजु जला आवरन ने त्रिजु वात आवरन मृद्धा इतले मृद्धा आई एतले जमिन बरावत जमिननो आवरन शाइना हमम्हा आवरन प्रुथ्वी ने शाउफ्थी वुपरनिश पाटी फ्रुथ्वी नो आपड़े गोड़ हें प्रुथ्वी न विचारीये यान उप्योग आपड़ करी सकता ना थी उपन नो खाली जमीन के जय माथे आपड़ा को उपन करीए अना आपड़ा माट इस्त्रोध गणा है निच्च नो एक छे माथे को इस्त्रोध गणा दो ना थी लाण प्रुथ्वी नू सवथी उपर नू पड जय ना मृद्धावर पण्चुथी ट्रपकाई या अखुझ जय शे यहने जल्ला आवराण क्या वाई ए प्रुथ्वी नी सपाटी पर जे सम्मूद्र है याननो पाने पड़ान सम्माविस थाई जाई अन्न बीजु जे प्रुथ्वी नू आपड़ा बिय जड़काई है प्रुथ्वी नी नि अलगलग प्रकाणने वाई रहिलावाई अन्न जे ङम नाइत्रोजन शमाविस थाई ऑक्सिजन शमाविस थाई बद्धा ज वाई द्युथ्वी ने जादरनी जे म ढगती हवा ले अथावता वराण क्या वामा ओ जे प्रुथ्वी ने आजु बाजु एक चादरनी जें प जलावरण होई का मृद्धावरण और वातवरण। तोपन ना थाए, जो बनने जलावरण ने वात आणुए, पंचु मृद्धावरण जमिन न आणुए, प्रुथ्वी उपर, तो जी आपने खोवराक लेगे ही, वनस्पति मा थी, वनस्पति मा जी तैयार थे खोवराक, ये वनस्पति न आणुगे, जमिन न आणुए तो, ये एक, यान एथी पण, चाले नी, येला मेरे त्राणी आवणाँ जो असे, तो जी प्रुथ्वी उपर, जीवन सक्य बने छे, येना पच्छिन एक सब्द समझानों, अपने, जीवावरण, शब्द उपए, नमने जमिन नाईश्रक विप्सतों उतनी सम्मुद लेदी इप्रमान सब्द उपर्ति येना ब्ये प्रकार पड़े, जैविक घटको, अने, अजैविक घटको, जीवावरण ने अंदर, येनी व्याख्या आपड़े बना वीवए, तो जैविक घटक, प्लस, अजैविक घटको, ने सम्माविस करतु एक वातान, अथो तो एक आवर येना आपड़े जीवावरण कहिए छीए, जीवावरण ने अंदर, जैविक घटको, एटले, येने इन्द कोन सम्माविस्ता से, सजीवो, सब्द उपन सम्मझो आनू जैव, एटले, सजीव, सजीव ने अंदर जैविक घटको, सजीवो, वनस्पतिने प्राणी बदा, जैविक घटको, कि जैविक घटको, जैविक घटको, एटले, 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 एटले, जैविक घटको, कि एवम्मावे, हवापानी जैविक घटको, एटले, चलो तराव प्रकारे आपने नैसरगिक स्त्रोत नी थोड़ी महाति लिधी, बिजियाना स्त्रोतों विशे महाति लिधी आवे, आखा चेप्टर ने अंदर आपने 3 आवरान थी जाको चेप्टर नी सम्झूति लिवानी छे, जीवावरान ने अंदर प्याला जोई सजीवो याने इंदे खतड आजेवे घतक हो ये तो हबा पांनी यने जमीन। प्यालू आप्रिए सम्झिए आजेवे घतक, तो के हवा आजेवे घतक हो इस वाद करवाने। याप्तर मा सम्झुदी लेवाने नथी तो अज ये भी घटको छे आमा प्यालो ये घटक छे कईू हवा तो हवा ने आपने सामन्य माहिती लेए आपने जितली पान पृत्वीन आज बजनी हवा छे येना थकी दरेक सजीव पूतानु जीवन यामा दीक अलग-अलग वायु उप्योग करेने उप्योग यानो करेने पूतानु जीवन घुजार है वन अस्पत्य हए तो ये कार्बन डायोक्साइड ऑक्सिजन बन्ने नो सोर्सान स्वसान नी क्रिया कर से चलो जोई लिए अवान यंद कया कया वायु हुआ है तो नाइट्रोजन वायु केटला टका ह अक्सिजन वायु तो ये केटला टका हासे एक विस्ट का जुआ मड़े कार्बन डायोक्साइड हो है तो ये 0.03 अथवातो 0.04 मैं कार्बन डायोक्साइड ओक्सिजन नाइट्रोजन आ मुख्य वायु होई अना से वीजा किला अमिस्रित वायु होने कितली रच करोण आने बिजु एक रहलू छे बास्प एलेके बेज आपने एसी मा एसी नी रूम मा आपने उभ्याठा वईए और पच्छी बार निकड़ुले तरत आपनु शरीरस ए त्वच्चामान थी पर्शुओ बार नेकले रे चोटवामाडे तो एसी आना गाने तो वात्राणमे गर्म आपने गर्मेने अंदर पणे भेज एकले बास्प बास्प पने प्रमाण पणे वात्राणमा रेलू छे सुक्रों मंगलु पर आपने जी वात्राणमाजत करी यह प्रूथविव उपर नी वात्राणि पर्शुओ आनासिः आपने घणिवार टीवि माने क्याकाविवड साबडिवाई कि मंगल उपर वैग्नाने कुछ जै अने त्या आपना सजीवन जेए छे एक औरने मकाने र्यावानी व्यावानी व्यावस्ता है ये शक्य है परन्तु किटलीक अहद सुधी है शक्य है पर एक कारण यानु एव है कि जैना कराने यानी पर जीवन शक्य नथी सटु सेना काने इक सुक्रने मंगल पर तो के तिया मुख्य घटक जेशे है पंचानु थी 17 तानु टका जुआ अमड़े मुख्या गटक कायो तो कार्बन डायोकसईड द्यक्सअड पानी इतिया जुवां मडे धाराग खवाराक पन जुवां मडे पनसु कार्बन डायोकसड नुप्रमाल आतलु हो है वधारेया पंचानुधी आपने प्रमाल आपेल हुए तो यह आपने ऑक्सिजन इतलो बदो मर्तों नो थी कान के ऑक्सिजन नो प्रमाल उच्छु हुए तो आना काना सजुन जीवन शक्के नो थी वले त्या पाणे इनने बीजो ख्वाराक तरेके अपने जमीन माथी उगाणे के पाक मिडवी सक्के पन्यानो पे मतलब छे इतला माटे आएक मागमा प्रश्न खास पूछा आई से शुक्रन मंगल पर जीवन क्याम सक्के नाथी तो कारण के तिया मुख्य गटक कार्बन डा पंचानों थी सक्तानों टका जुआ मडए जो ऊच्छा टका जुआ मलतो होया तो सामे ओक्सिजन पाण वधारे हो तो एटले यह परंति यह थत्तू नथी यह इटला माटे जीवन सक्क्य नथी छे दिनापची वातावने पृत्विना शर्यास्ताप मने नियांत्रीद रा आपने जी रही एशी दे गर्मीनु प्रमान जडवे रे तापमान जडवे रे एनना काराणों घणा बदा हुई शक्के आपने आगल समझवासाने वर्जोन स्तोर इबदा काराणों छे इसमझी सुआ अगर्ना तोपिक मां आत्यार्य पूर्ट आपने आटलों याद राखे इत्रोणे इना उप्योग प्रूत्वी पर कहया कहया स्वरूपे थाई है एना आपने अत्यार्य समझी ए छी ए पहला आए या समझे तो यह कारबन डायक्साइड नूँको आत्वा अत्वा तो नुक्सान समझे बराबर इतना वात्तामान जी तापमान चडवान ने क्रिय इना माटे हवानों महत्त्वा समझे ए एना पच्छी जे ए एक ओक्सिजन नूँ महत्त्वा आपने समझे वानू है तो ओक्सिजन नूँ महत्त्वा शूँ छे तो यूक्यारियोटिक कोस हो ने प्रोक्यारियोटिक कोस हो यूक्यारियोटिक अने प्रोक्यारियोटिक तो अवा कोश हो नियंदर अपने सजिवञ पायन वेखम कोस ए चैप्टन नियंदर आना विस्चे समझेवन ले वाने ही छे अत्यारपूर्थ अपलया सब्द जनरा आख़ेशू आधी कोस क यंदरी कोस अन्य शूकोस केंद擊 यंदरी कोस अन्य सूकोस केंदरी कोस दरावता हुए जेम के लाइसोजम होए गुलगी काय होए अंत कोस्टरस जाड़ोए आवे अंगी काओ एनि इंदर जुआ अमडे आधी कोस केंदरी कोस होए तो यह इन इंदर एवी कुई अंगी काओ के सपस्ट कोस केंदर वत्तो नथी तो आईया वक्सेजन नू गुलुकोस ना आणू एटले के आपने ज्यारे पन खोराक लेए छी ए खोराक माधी विटामिन प्लोटिन आ बदू ख्याँ चाहे ने कोस्ट सुधी पोचे तो कोस्ट नी अंदर गुलुकोस ने तोड़वा माटे ने यह क्रिया थाए आनि अंदर गुलुकोस आविलोव आपने खईये छी एकोराक त्यामाधी घणा बदा विटामिन प्लोटिन माटे तोड़वा माटे यह इंदर रहिलो गुलुकूस ने तोड़वा माटे ओक्सिजन ने जरूवा पड़े निपच तरेके साइड माँ एटीपी श्वरुपी उर्जाम मुक्त थाए आवी उर् आपना शरीर मा रहलो छेले के मुख्य उर्जा प्राप्त करवायानू महत्तो गणाई छे ए सिवाई आपने जे जंगल माथी इंधन लाईये तो आने शडगावान नूँ ओए कि जंगल मा आग लागे त्यारे पन उटू ए मुख्य जवाबदार गणाई जो आक्सिजन न उटफिया मा सूट हो से प्रहने शाथे साथे आजु बाजु जी ऊक्सिजन नूघ रहलो है ओक्सिजन पने यानी साथे शाथे जसे आक्सिजन साथे जायरी बातन माली ये आग लाग बनी ये जडपी थाए ज्यारे जिटलों जडपी पावना से इतली पन आगने सेल्सियस माइनस 119 सेल्सियस थी 110 सेल्सियस वच्चे हुए तो यह अपने एक सम्झूती आपी है कि जो हवा ना हुए अथ्व पुर्थवी ने आजु बाजु आप्रकानु च्वक्ष वाता वर ना हुए तो सुक्रिया थाए तो कि चंद्र जेसे ने पुर्थवी जेम सुर आण के तियां भाथ आवर नती शुना थी वाथ आवर नती तो इटला माटे तियां ताप मन जे शैल्सियस माँ गणिए तो इस माइनस 119 थी 110 वच्चे अपन पहाच्ची जया इटला माटे तियां जीवन सक्क्यों नती चलो कार्बन डाइक साइड नो स्तापन जे आगर वनस पतियो, CO2 नरे उप्योगक करी एन्हें ग्लुकोज बनावे, आपने प्रकाश स्लेशन नी क्रिया खबर छे। प्रकास चंसलेशन नी क्रियामा पल्णो द्वारा जे प्रकास ख्याचा से एना वड़े लिलीवन स्पत्य होसे यहनी साथे-साथे प्रकास नी साथे-साथे अब द्वारा जे प्रकास ख्याचा से एक लिलीवन स्पत्य होसे यहनी साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-साथे-सा अपने प्रक्रिया थे अपने उपर बनाओशे तो CO2 नुस्तापाण आपने बे प्रकारे समझेया क्यां-क्यां जुवामडे, क्ये विरितना जुवामडे याद रेव जुवे ब्यमाक में पूछाए। चलो, आटली आपने जी प्रक्रिया समझया, ये नैसरगीक स्तुरूत नियंदर समझया, ये नियंदर प्यालो में गिदोक, अजेवी घटकोजे ये आपनने आपने आपने लाचे, बराबर हवा, पान याने जमिन, याना पर्थि आपने हवा विशेवाद करी, हवा नियंद ये एक पवण की विरिदना उत्पन्थ हतो होँशे, कोईक समय वधारे पवण होए, कोईक समय ओच्छो पवण होए, तो येने एक समझूती लईए, यानि प्यला एक प्रवुत्तियों तमने समझाईदू, समझो के ब्या ग्लास चे, एक ग्लास नी अंदर माटी अने जम मुक्की दिदो, शुरिया ने समय प्रकाशन मुक्षु धारों के आपने बार वागे के एक वागे तो शुथी मुक्यों, पच्छे आपने जुईए, तो बन्ने माधी सौथी वधारे जड़पी कोन थासे, तो ये आपने घरयानो प्रयोक करवानो, सौथी वधारे ज़म गणाशें ज़मीन थासे, अन्य सौथी घरयोक कोन थासे, तो ये जमीन थासे, ढदे ज़ऊण से घरयोक क्र == थासे पानी फ connected पानी दिम्य धीम्य थाशे अन्य जमीन से ये गरम थावने किरिया जड़पी हैसे यानि सामें आपना रात्र समझिये एज बन्ने ग्लास छे कि आखो दिवस तड़कामा पड़िया रिया है ये बन्ने ग्लास ने रात्र मुखी ये पाछा त्यारे सु धसे त्यारे पंड जी जमीन वधारे जड़प्ती गरम थेती दी फर यानित सामें जी पानी हैसे ये ओची जड़पे ठंडू थासे बन्ने किरिया रात ने दिवसमा उल्टी थासे बराबर तो आ प्रकारे आपने समझिया ये उदा अन्ती पवन नी घतिनी किरिया चे अजू ये आक्रुती उपरती समझिशू लापन वधारे सपशता थी आजू बाजू के निच्चे जशे तो के ना क्या जशे उपर जशे तो सामाटे उपर जाहे तो आपने एक नियम तरे के उश्विकरी लईए गरोम हवा छे अमेशा क्या गति करे उपर नी तरफ गति करे चे गरोम हवा अमेशा क्या गति करे उपर नी तरफ गति करे चे य पानी ना टिमपा थी आया तो इस पानी आ टिमपा थी आया तो यह पाणी यह तो यह उकड़ु यहनी वरारा थी उपणी तरफ गती कर देदी यह वरार छे शिबाव उपर आई अने ठंडी पड़ी आनके पाणी ना तापमन करदा शिबाव उपर नू तापमन कीव वह शे ओच्छु वह शे तो यहना कराने टिम्पा जेशे त्यां स् पावन नू शर्जन प्यला संझे लईए तो फवन शर्जन भिया प्रकार था एक पहला प्याल बब्यासब लघंसे अने संझीजिती छे एक लए लाई लए नरब बीजो प्रकार पच्छी थी समझेशू तो जो यो अईया आक्रुती जी आपने ही पिला आक्रुती आपने समझे लेए आज ये भाग चे आपने एक जमिन नो भाग चे लगए प्रुथवी छे प्रुथवी पन एक जमिन नो भाग चे आब आजो में भाग दुर जी समुद्र है लगए कोई पन चे ग्या एकट साथे शुर्य नो प्रकास पड़े एशे, बराबर, तो अवे थसेशू, मैं आगनी जे बे प्रवुत्ती सम्झाई, यहना पर्थी तमारे आ जे चार्ट छे या आकुची दूरी यहने साथे समध तुर्यावनू, सम्झो के पहले जमिन छे, दिवस्त दर्म्यान, जड़प छे, गरम थावाने, यह जमिन ने कीवी एशे, वदारे एशे, गरम जड़पी थाशे, बराबर, अन्ने, ठंडी पन जड़पी थाए, दिवस्त तर्म्यान, जी स्टुर्यावन प्रकास पड़े उले, जमिन जी एशे, जड़प थी गरम थाशे, हवे सम्झो, के जमिन गरम जड़पती थाथी दी, तो यानी उपन ने हुँ सम्झो, का आज यह जड़प थे हवाँ छे, जमिन उपन ने हवाँ छे, बद्दी कीवी थाशे, गरम थाशे, कानके निच्चे जमिन कीवी थे, गरम चे, जी आपड़े उन्नाणानी अंदर कईए, के लू वा पवण आवे, लू एटले बू अतिसे गरम पवण आवे, तो ये की वरितना निर्मलां थाए, तो दिवेश्तर में जमिन गरम जशे, जमिन ने अडिने जी हवा आशे, बड़ाबर एपन गरम थाशे, गरम हवा हुए अम्मिसक्यां गति करे, प्रवुत्ति उपर्थी सम् जासे, खाली एक वाताओं नो पुर्वठो पड़ चे लेके, खाली ये जग्यार रहाशे, और ये कोई हवा रहाती नथी, तो आना थी एक दबान उत्पन थाए, अवे सामो, आज प्रवुत्ति ने साथे साथे बिजी एक सामे प्रवुत्ति थायाच्छे, साथे साथे थ जमीन ने साथेक से क्यों गरम थाए है? उच्छू गरम थाए, यानी जड़की ये गरम थावानी उच्छी चे, यानी उपर जी हवा आशे, ये पन गरम थाती नथी लेके, आनी साथेक से समझानो, बाकि गरम थावनी थाती जो आई, पानी पन गरम थाए, जमीन पन गरम पर जमिन नी शापिक से पानी नी जे अवा आशे ये उची भाई छे ले त्यानी अवा आशे ठंडी रहे से कीवी रहे से ठंडी अवा रहे से बड़ाबर आजे प्रवत्ती समझी आपडे दिवस नी समझी एचे खास तपावद याद राकवनों छे दिवस तरम्यान आजे अवा आशे ठंडी रहे से अईया गरम थे अवा आई उपर जाशे इतला माट ये दबान सर जाशे दबान सर जाशे लगने खाली जग्यार पर से तो आपने समझी ए के बड़ालों ये तो बड़ाली अंदर हवा पानी भरी हुए तो याने अंदर हवा नावे पानी जब्स दरम्यान पवन्या घती आशे दिवस्से पवन्य गती क्ञा थी तो समूद्र ठी जमीन तरफ पाने शोरी अवा माँ नी गती जुवा मले छे रखास समझ्जो फरी थी एक वार जमीन उपे नियो कि अवा गरम थे गरम अवा अमिशा उपर जाई इतले उपर जाई ऐसे थिया आया एक वाथाओं पवन्य पहाँ तरफ समूद्र तरफ यह सूज अशे के रात्र सम्झो के वातान क्यों धाई जैसे ठंडू कान के सूर्य प्रकास वातो न थी तो दिवेस तर्म्यांची जमीन गरम धाई अन्य समुद्र नू पानी पन गरम धाई बड़ाबर तो रात्र सु धासे ठंडू पड़वानी क्रिया थासे तो ठंडा पड़वानी क्रिय समुद्र निए अवाती राथ दीवस्त्र में ज घरम थईयां धंडी थवाम अठे ढ़ा देमे धिमे जड़की वे धिमे धिमे पाणि जम्मीन अश्य तो जड़की थई जाय ए लोगरे जम्मा रहे शके पनतु पाणिया ये दिमे धिमे थण्डू पड़े इतला माटे आनी गरम जे वास दिवस्त्रम्याजी गरम अवा उत्पंधी हैसे उपर जासे आवी अवाजी हैसे कि उच्छा दबन सर जासे यहना काणे आजे ठंडी अवासे पाची समुद्र तरफ गती करशे बराबाई ला समझी है पवन्नी गती रात्रे दर्म्यान आईमे दिवस्त्रम्यान समुद्र थी जमिन तरफ पवन्नी गती था आए छे तो आ प्रमाणे पवन्नों सर्जन थत्तु जुवा मडे आपने आजुबाजु वातावन इंदर प्रुथ्वी नी उपर आप्यालू कारना आ सिवाई पण पवन्नी गती मां किटलक बदलाओ किटलक का पवन्न सर आए सकें कया करणू तो परवत्यों शुखला थी एक और उधाय समझा किया परवत छे तो परवतनी अही आथीकlor जो आउतु आतो आसे तो आओ प्रवत सथे टकराए परवत साथे टकर आएले पवन बद्धो उपर जतोरे तो आई परवत नी बाजु माझे मकानों जुवामडे आपने तो ये बद्धा ज मकानों नी अंदर पवन एवा भाईस्ताने पवन केवो जुवामर से उच्छो जुवामर से बढ़ावत आर इतना परवति शुक्लादी पवन अवरो दाए तो याना थी पन पवन नी गतिमा केटलों बद्लाव आई शके बीजू परुथ्वी ना परी ब्रह्मन थी तो आपने खवर है कि परुथ्वी जेजे पोताने धरीपर पन ब्रह्मन करे शुर्य नी आजु बजु पन परी ब्रह्मन करे तो इपरी ब्रह्मन न कारणे पण येनी अंदर पवन नी गतिमा बदलाव आयवी सके छे तो अब बन्ने कारण अने कहिए प्रवुत्ती समझे दिवस्तर में ने राध द्रम्यान तो खास चाट याद राखे शुविल आपन ये टोपिक याद रेशी तो आ प्रकार आपड़े नैसरगीक स्ट्रोत अजेविक नियंदर प्याल्ड टोपिक छे हव्वा नियंदर समझे लिदि आवती उक्ते आपणे पानी नियंदर समझे लिदि ये पानी जेविक कटक छे त्याने समझे लेशुँ थैंकिय।